नमस्कार दोस्तों, pm kisan samman nidhi yojana को लेके बहुत ही बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। जी हां दोस्तों, दो करोड़ किसानों का pm kisan samman nidhi yojana की जो लिस्ट है उसमें नाम काटा जा चुका है। तो दोस्तों किस तरीके से आप जो है अपडेट लिस्ट हो गई है, जो अपडेट लिस्ट है उसमें किस तरीके से आप चेक करेंगे कि आपका नाम तो कहीं काटा नहीं गया है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं कि आपका नाम काटा है या नहीं काटा है, ये आप किस प्रकार से अपडेट लिस्ट में चेक कर सकते हैं। और दोस्तों इसी के साथ जिन दो करोड़ किसान भाइयों का pm kisan samman nidhi yojana की लिस्ट में नाम काटा है तो किस कारण की वजह से, किस रीजन की वजह से उन किसानों का नाम काटा है, वो भी आज इस वीडियो में हम लाइव आपको बताने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी से एक छोटा सा आग्रह है, एक रिक्वेस्ट है,
वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में बेल या घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबसे पहले प्राप्त कर पाएँ।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं pm kisan samman nidhi yojana pm kisan portal से हटाए गए दो करोड़ से अधिक किसानों के नाम, कहीं आप तो शामिल नहीं है, देखें पूरी लिस्ट। तो दोस्तों देख सकते हैं pm kisan samman nidhi yojana का जो ऑफिशियल पोर्टल है वहां से जो है लगभग दो करोड़ से अधिक किसानों के नाम हटा दिए गए हैं। तो दोस्तों चलिए किस वजह से, किस कारण से किसानों के नाम हटाए गए हैं, ये इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं। और कहीं आपका नाम तो नहीं हटा है, ये आप कैसे चेक करेंगे, इसके बारे में चर्चा आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं मोदी सरकार ने किसानों के खातों में pm kisan samman nidhi yojana की सातवीं किस्त जो है भेजना शुरू कर दिया है, लेकिन केंद्र सरकार ने अब फर्जी तरीके से इस योजना का लाभ उठाने वालों पर नकेल कसना भी शुरू कर दिया है। मोदी सरकार जो है किसानों को हर साल छह हजार रुपए की आर्थिक मदद सहायता राशि सरकार की तरफ से किसानों को हर चार माह के अंतराल में दो हजार रुपए की किस्त के माध्यम से किसानों को लाभ दिया जा रहा है। इसी के साथ दोस्तों एक दिसंबर से सातवीं किस्त जो थी वो आना शुरू हो गई थी, लेकिन इस बार योजना का लाभ लेने वाले किसानों की संख्या पहले की तुलना में काफी कम हो गई है। इस समय pm kisan samman nidhi yojana के ऑफिशियल पोर्टल पर इस योजना का लाभ लेने वाले किसानों की संख्या तकरीबन नौ करोड़ सत्तानवे लाख के आसपास ही रह गई है, जबकि कुछ दिन पहले ये जो आंकड़ा था, ये जो संख्या थी, ये ग्यारह करोड़ के करीब थी, यानी कि लगभग दो करोड़ से अधिक किसानों के नाम जो है pm kisan samman nidhi yojana की ऑफिशियल पोर्टल से हटा दिए गए हैं।
दोस्तों, जानकारी के मुताबिक कई राज्यों में किसानों ने फर्जी तरीके से इस योजना का लाभ लेने की खबर सामने आई है, जिसके बाद सरकार ने ऐसे किसानों से रिकवरी करना भी स्टार्ट कर दिया है जो इस योजना के लिए पात्र नहीं है, जो इस योजना के एलिजिबल यानी कि इस योजना के दायरे में नहीं आते हैं। अभी तक ऐसे मामलों में सबसे ज्यादा बात करें तो सबसे ज्यादा मामले जो है महाराष्ट्र, उसके बाद एमपी और यूपी के सामने आए हैं। इन तीन राज्यों में सबसे ज्यादा ऐसे केस फर्जीवाड़े के सामने आए हैं। माना जा रहा है कि रिकवरी के डर से कई राज्यों में फर्जी एंट्री करने वाले किसानों ने अपने नाम खुद से भी हटा लिए हैं, जबकि लाखों किसानों को उनके गलत डेटा के कारण पोर्टल से हटा दिया गया है। यानी कि काफी लंबे समय से जिन किसानों का यहां पे गलत तरीके से डाटा पड़ा हुआ था, यानी कि जो अपडेट नहीं करवा रहे थे, उसमें किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं करवा रहे थे, तो उन किसानों का डाटा भी हटा दिया गया है। कई किसानों को अभी तक pm kisan samman nidhi yojana की सातवीं किस्त का पैसा नहीं पहुंचा है। हो सकता है कि आप भी ऐसे लोगों की लिस्ट में शामिल हो चुके हों जिनका pm kisan samman nidhi yojana की लिस्ट से नाम हटा दिया है। तो आप किस तरीके से चेक करेंगे कि आपकी जो अपडेट लिस्ट है, जो pm kisan samman nidhi yojana के तहत जिन किसान भाइयों के नाम हटाए गए हैं उस लिस्ट में आपका नाम है या नहीं, ये आप कैसे चेक करेंगे? तो इसके लिए आपको गूगल का न्यू पेज ओपन करना है। आप लैपटॉप, पीसी, कंप्यूटर किसमें भी चेक करना चाहे उसमें चेक कर सकते हैं। और सर्च बार में आपको टाइप करना है pmkisan dot G O V dot in. जी हाँ दोस्तों, आप टाइप करेंगे स्मॉल अक्षर में बिना स्पेस के pmkisan dot G O V dot in. इस ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक हालांकि मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उपलब्ध करा दिया है, आप वहां से भी रिडायरेक्ट जा सकते हैं या आप सर्च भी कर सकते हैं। तो आप जैसे ही सर्च करेंगे तो आपके सामने pm kisan samman nidhi yojana यानी कि भारत सरकार कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होगी। इस वेबसाइट में आने के बाद आपको राइट साइड में एक ऑप्शन दिखाई देगा फार्मर कॉर्नर, जहां पे मैंने अंडरलाइन किया है, आप देखिएगा आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फार्मर कॉर्नर, येलो पट्टी के अंतर्गत ब्लैक अक्षर में लिखा हुआ। इसमें काफी ऑप्शन होंगे जैसे new farmer, beneficiary status, beneficiary list. तो आपको मैं जूम करके दिखा दूं, आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फिफ्थ नंबर पे बेनिफिशरी लिस्ट, इसी ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही दोस्तों इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से एक लिस्ट जो है अपडेट होगी, यानी कि आप देख सकते हैं नया पेज ओपन होगा beneficiary list under pm kisan. इसमें आपको पांच बेसिक सी डिटेल सेलेक्ट करनी है, जैसे सबसे पहले स्टेट का ऑप्शन सेलेक्ट करना है, आपको अपने राज्य का नाम सेलेक्ट करना है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन यानी कि आपको अपने जिले का नाम सेलेक्ट करना है। उसके बाद थर्ड ऑप्शन में आपको सब डिस्ट्रिक्ट अपने उप जिले का नाम, और उसके बाद फोर्थ नंबर पे आपको अपने ब्लॉक या अपने खंड का नाम सेलेक्ट करना है, और लास्ट में आपको अपने विलेज यानी कि अपने गांव का नाम आपको सेलेक्ट करना है।
उसके बाद ये सेलेक्ट करने के बाद आपको गेट रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है कि आप उस ज़िले की रिपोर्ट चेक करना चाह रहे हैं कि आपका नाम जो है जुड़ा है या नहीं जुड़ा है। तो चलिए हम यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता देते हैं एक राज्य की डिटेल। तो हम यहाँ पे सबसे पहले एक जो है स्टेट सेलेक्ट करेंगे, एक राज्य सेलेक्ट करेंगे। जैसे हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं राजस्थान। सभी राज्यों के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं, तो आप जिस भी राज्य से बिलोंग करते हो आपको अपने राज्य का नाम सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद एक डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप एक सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आपको सेलेक्ट करना है एक ब्लॉक। ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो है एक गांव का नाम सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं फिर से रिपीट कर दूं, आपको सबसे पहले अपने स्टेट, अपने राज्य का नाम सेलेक्ट करना है, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद ब्लॉक और लास्ट में आपको अपने विलेज का नाम सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली गेट रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये अपडेट लिस्ट ओपन होगी, जिसमें आप जो है देख सकते हैं सबसे पहले आपको सीरियल नंबर, उसके बाद फार्मर नेम, उसके बाद जेंडर, इस तरीके से आपके सामने जो है ये लिस्ट अपडेट होगी। इस लिस्ट में आप इस तरीके से एक पेज के अंतर्गत 50 किसान भाइयों के नाम आप चेक कर सकते हैं। लास्ट में आप देख सकते हैं देशराज यादव यहाँ पे नाम है। उसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट पेज पे जाने के लिए आपको पेज संख्या लिखी हुई दिखाई देगी 1 2 3 4 5 6 एंड 7। तो आपको जिस भी पेज पे जाना है आपको उसी पेज के पेज नंबर के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे हमें पांचवें पेज पे जाना है तो हम 5 वाले नंबर पे क्लिक करेंगे और हमारे सामने 250 किसान भाइयों के नाम आ चुके हैं। आप देख सकते हैं 250 पे है रति राम। तो इस तरीके से आप इस अपडेट लिस्ट में चेक कर सकते हैं कि आपका नाम है या नहीं है। तो आज जो इम्पोर्टेंट जानकारी थी वो हमने आपके साथ शेयर की है कि pm kisan samman nidhi yojana के तहत जो लगभग 2 करोड़ किसान भाइयों के नाम हटाए गए हैं, तो उस लिस्ट में आपका नाम तो नहीं है, ये आप कैसे चेक कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें थंबनेल के बटन को दबा के। और दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के बीच शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक ये जानकारी पहुंच सके। और दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे आपको जो रेड सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा है उसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के साथ ही पास में बेल या घंटे के निशान को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि इसी प्रकार से गवर्नमेंट की तमाम सरकारी योजनाओं की जानकारी आप हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से सबसे पहले और सटीक जानकारी जान सकें। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपने चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया होगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे इसी प्रकार से एक और नए लेटेस्ट वीडियो अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय kisan.